नमस्कार विद्ध्याथी मित्रो आपने अगावना विडियो में प्रथम पद्यखण सम वदद्वम एना जे पहला जे बे मंद्रों छे एनो विगते अभ्यास करें हतो आजे आपने आज पद्यखण नो जे त्रीजो मंद्र छे एनो विगते अभ्यास करें शूँ तो मंद्र नमबर त्रण अनुव्रतह पितुहु पुत्रो मात्रा भवतु सम्मनाहा जाया पत्ते मधुमतिम वाचम वदतु शांति वाम हवे अगाउना मंत्रो नी जे मज आ मंत्रामा पाण भवाशांतर करवा माटी आपने अन्वई गोठ विलाईशु तो अन्वई गोठाववा माटी मंत्रो नी जे पैले लिटी छे एमाधी पुत्रो शब्द सवधी पैला आवे छे पुत्रो पितुहु अनुव्रत हा मात्रा सम्मनाहा भवतु विजे लिटी जाया पत्ते मधुमतिम शान्ति वाम वाचम वदतु हमें आया अग्रा शब्द छे एनी नोद आपने करे लेशु अग्रा शब्द माँ सवधी पैलो शब्दा आवे छे अनुव्रत हा अनुव्रत हा एटले व्रतनी पाथ चालनारो बिजोर शब्दा छे मात्रा मात्रा एटले माता जाया एटले पतनी मधु मतिम मधूर शांती वाम शांती पूर्ण वाचम वाचम हो एटले वाने विद्ध्यार्धी मित्रू अगावने जेम थे मंत्रों मां जेम आगनार्थरना रूपो आवता हता तेम अईया पन जे भवतू ए आगनार्थ कानू रूप छे साथे साथे वदतू पन एज कानू रूप छे हवे आपनेनो अनुवाद करे लईशो तो अनुवई प्रमाणे पूत्रों एलेके पूत्र पितूहु पिताना अनुव्रत ह व्रतनी पाछ चालनारों मात्रा मातानी साथे सम्मनाहा समान विचारो भवतू समान विचारो वाओ भवतू ठाओ पूत्र पिताना व्रतनी पाछ चालनारों माता साथे समान विचारो वाओ ठाओ बिजिलेटी जाया जाया एटले पत्नी पत्ते पत्ते एटले पत्ती पत्तिनी साथे मधू मते मधूर आया चा अव्याय भशान तरने बन बेस्तो करवा माटे आपड़े लैशू मधूर चा अने शान्ती वाम शान्ती आपनारी वाचम वाणी वदतु बोलो हरिथी बिजिलेटी जाया पत्ते पत्तिनी साथे मधू मतें चा शान्ती वाम मधूर आने शान्ती आपनारी वाचम वाणी वदतु बोलो आखो मंद्र नो अनुवाज जोईलेशू अपणे उत्र पिताना व्रतनी पाच चालनारो मता साथे समान विचारो वाओ थाओ पत्तिनी साथे मधूर आने शान्ती आपनारी वाणी बोलो अनुवाज आपने नो दिलाईशू अनुवाज पूत्र पिताना व्रतनी पाच चालनारो मतानी मतानी साथे समान विचारो थाओ पत्तिनी साथे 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 मधूर आने शान्ती आपनारी वाणी बोलो हवे आ मंत्रम रूसी समझावे छेके के पूत्र पिताना व्रतनी पाच चालनारो मतानी व्रत इटले नियम जो पिता स्रेष्ठ विचारो ध्वारा स्रेष्ठ प्रवुती करता होए तो पूत्र ये पन ए पिताना जेस रेष्ठ विचारो छे एने अपना ववा जोई एज रिते माता साथे समान विचारो वाओ लेके माता पूत्रनू हम्मेश कल्यान ज इछती होई छे आम पन आपना संस्कृत साहित्यमा माता पिताने देव मानवामा आव्या छे पित्रू देवो भवह मात्रू देवो भवह एवो कहवामा आव्या छे एरी ते पन पूत्रों माता पिताना स्रेष्ट विचारो छे एने समझवा जोईये औने पोताना जीवनमा अपनाववा जोईये हवे पत्नी औने पतिनू उदाहरणा प्यो छे तो पत्नी पतिनी साथे मधूर एटलेके मिठास आपनारी बानी अने शान्ती आपनारी इलेके शान्ती पूर्ण मिठास पूर्णवानी अने शान्ती थी पोते जे कहवामा आगे छे ए वातने रजू करवी जोईये ए रिते भारतिय परमपराम लगन एक संसकार छे ए रिते आयां ए स्रेष्ठ दामपत्य जीवननों उदाहरन गुरुषी बत्तावे छे अने ए द्वारा मनुष्योने आपने संदेशो आपे छेके के बधाज मनुष्योए ए पूत्रए अने एना माता पिताए पन सरस्रिते पोतानाव जे गुरुहस्त जीवन छे ए पारिवारिक जीवन पसार करवू जोईये हवे विद्यार्थी मित्रो एना पच्छीनों जे मंत्र छे मंत्र नथी स्वरी प्रात्ना छे अईया त्राण मंत्र हता अवे मंत्र नथी श्लोक छे ए प्रात्ना छे हवे ए प्रात्ना ने आपने समझे लईशू तो सर्वे भवन्तु सुखी नहां सर्वे संतु निरामयाहा सर्वे भद्राणी पश्यन्तु मा कच्चित नुख भाग भवेत हवे अगावना मंत्रा नी जैम आश्लोक नो पाण अन्वाई करी लईशू तो पहले लेठेली लईशू पहले लेठीमा जे सर्वे शब्द छे तो सर्वे सुखी नहां सुखी नहां भवन्तु सर्वे दिरामयाहा संतु सर्वे भद्राणी पश्यन्तु कच्चित लूख भागम मा भवेत आईया पण अगरा शब्द छे एने नोद करी शूँ सवधी पैलो सब्द छे सुखी नहां सुखी नहां इले सुखी निरामयाहा इले निरोगी भद्राणी कल्यान कारी बाबतो सर्वे एले बद्राणी अईया पण अघौव ना मंत्रोणी जेम आगनार्थ का ना जरूपो छे पैलेले लेटी में भववन्तु ए आगनार्थ का संतु एपण आगनार्थ का पश्यन्तु एपण आगनार्थ का ना रूपो छे अने छेल्लू जे भवेत छे ए विद्ध्यर्थका नुरूप छे। हवे भाषान तर आपणे समझी लेशूं। अन्वाईने रिते सरवे बधाज सुखी नहां सुखी भवन्तु थाओ। सरवे बधाज निरामयाहा निरोगी संतु बनो। पहले लेटें बधाज सुखी थाओ। बधाज निरोगी बनो। बिजी लेटें। सरवे बधाज भद्राणी कल्यान कारी बाब तोने। पश्यंतु पश्यंतु जुओ। कच्चित कोई पन दुख भागम दुखी मा ये ना अर्थम लेवाईलो इटें। कोई पन दुखी न भवेत थाओ। फरे थे बिजी देटें। बधाज कल्यान कारी बाब तोने जुओ। कोई पन दुखी न थाओ। आखा स्लोकन अनुवाद। बधाज सुखी थाओ। बधाज निरोगी बनो। बधाज कल्यान कारी बाब तोने जुओ। कोई पन दुखी न थाओ। हवे अनुवाद निरोद आपने करी लेशू। बधाज सुखी थाओ। बधाज निरोगी बनो। कल्यान कारी बाब तोने जुओ। कोई पन दुखी न थाओ। विद्ध्यार्थे मित्रों आ प्राध्नाना स्लोकम सर्व कल्याननी भावना व्यक्त करी छे। अपणा संस्कृत साहित्यमा आयां वसुधिव कुटूंबकम वसुदा एटले धरती एव एटले ज़। कुटूंबकम एटले परिवार। धरती ज आपनों परिवार छे। एट भावना आ प्राध्नामा व्यक्त थाय छे। अईयां व्यक्ती व्यक्ती वच्चे सहकारनी, सुखनी, संपनी, एकतानी वाद करी छे। सुख करे वुछे के बधाज सुखी थाओं एले के धरती पर वस्ता मनुष्यों ए आख़ी धरतीनी वाद करी छे। सुखी थाओं एना पोतानी जीवन जरुरियात छे। वस्तो एने प्राप्त थाओं बधाज निरोगी रहों निरोगी एले तंदुरस्ती। तंदुरस्ती ए जीवननू सुथी पहलू सुख छे। अन तेथीच संस्कृत मा कहवाए छे के शरीरं धर्मं आध्य साधनं शरीर ए धर्मनू पहलू साधन छे। जो आपणू मनने शरीर तंदुरस्त हसे तो आ मनुष्य तरीकेनू जीवन छे ए आपणने जीवा लायक एलेके आनंद प्रद बनी रहेश्य। आगर केछे बधाज एक विजान कल्याननी वाबत ने जूँँँए एक विजान मानस मानस विजा मानस ने एन ए पोते पन सुखी थाए साथे सामे विजी व्यक्ति पन सुखी थाए। एवी भावना व्यक्त करे छे पोई व्यक्तिने हानी पोचाडवी जोये नहीं कुद्रती रिते जे मनुष्य ने एलके आधरती पर जे मनुष्य पशु पंखियो जने ए जीवननो अधिकार मोयलो छे ए अधिकार ने आईया दर्शावामा आवयो छे के एने कल्यानने जो एने जीवा माटे एनुझे रिते जीवन छे कुद्रती रिते ए जीवा देवु जोये कोई पंड दुखी न थाए जो बधा एक बीचानु कल्यान जुए तो अधरती पर रहता मनुष्य माधी कोई दुखी न थाए एवी उच प्रकार्नी प्राथना आ श्लोक मा करवामा आवी छे हवे अपनो जे पांच मो श्लोक छे एने पन अपड़े साथे साथे समझी लैशू श्लोक नमबर पांच सवधे पेला आपड़े एश्लोक ने नोधी लैशू काले वर्षतू परजन्य हों प्रुद्वी सश्च शाली नी देशो आयम क्षोब रहीतो मानवाहा संतू निर्भयाहा पांच मो श्लोक छे काले वर्षतू परजन्य हों प्रुद्वी सश्च शाली नी देशो आयम क्षोब रहीतो मानवाहा संतू निर्भयाहा हमें गावनी जेम आयापण येना पदक्रम गोठवी लैशू तो सउधी पैला परजन्य हों पैले लेटी मानथे शब्दल लैशू प्रुद्वी सश्च शाली नी आयम देशो हो क्षोब रहीतो हो आयम विसर्गन ओधाईने तो शब्द छे पना विसर्ग छे क्षोब रहीतो हो माना वाहा निरभयाहा संतु विद्ध्यार थे मित्रो आपने एनो अनवाय नो धेली दो के पर्जन्यह काले वर्षतु प्रुद्वी सश्च शाली नी आयम देशह शोब रहीतह मान वाहा निरभयाहा संतु हवे एमा आवता अग्रा शब्द छे एनी नोध पना आपने करे लैशू तो सश्च साली नी सवध है प्रुथवी शब्द छे प्रुथवी एले के धरती अने एनी आगाव पन पर्जन्या शब्द छे पर्जन्या शब्द पहला लाईशू लिदे शोब्धी आगर शब्द छे क्षोब्र ही तह गब्राट वगर वगर नो बिजो शब्द एच्छे उच्चाट वगर नो मानव आहा निर्भय आहा निर्भय आहा ले निटर अथवा निर्भय शब्द पर चाल से निर्भय एव शब्द आपने लाईशू निर्भय निडर वगेरे शब्दो आवी शब्द हवे शब्दो नी नोवत करे आपने एणनो अनुवाद करी लाईशू तो अनुवय प्रमाने लाईशू आपने परजण्य हो एवले वर्षाद काले वक्षत अथवा समय वर्षाद योग्य समय वर्षतू एवले वर्षो प्रूथवी एवले धर्ती अथवा प्रूथवी शब्द आपन चाल से धर्ती सस्य एवले धान्य शालीनी एले शोबती, धरती धान्यने लिदे शोबती ठाओ, अई याँ वाक्या पूना कराा माटे आपणे लईशो, फरीठी पहले लिटी, वर्षात, योग्या समई वर्षो, धरती धान्यने लिदे शोबती ठाओ, बिजे लेटी. अयम अयम इсем आ देश हो इपनिट देश आदेश क्षोब रहित है क्षोब रहिता ना बे अर्थ छै घबराट वगरणो अने उच्चाट वगरणो इहमा दो आपने एकर शब्दा लएशू के घबराट वगरणो आदेश घबराट वगरणो बनो या बनो यह शब्द अस्तु शब्द मुखवानों छे बनो मानवाहा मानवाहा नी आगपन सर्वे शब्द लेवानों छे बधाज मानसो निर्भय आहा निर्भय संतु बनो फरिथी चोयलो बिची लेटी अयम देशह क्षोब रहितह आदेश गब्राट वगर्नो सर्वे मानवाहा निर्भय आहा संतु बधाज मानसो निर्भय बनो आखो मंत्रा स्वरी स्लोक नो अनुवाद वर्षाज योग्य समय वर्षो धरती धान्यने लिधे शोबती थाओ आदेश गब्राट वगर्नो बनो बधाज मानसो निर्भय बनो हवे अनुवादनी नोल करे लएशो आपणे वर्षाज योग्य समय वर्षो धरती धान्यने लिधे लिधे शोबती थाओ आदेश गब्राट वगर्नो बनो बधाज मानसो निर्भय बनो हवे आशलोक मां कवी कहे छें के आपणो जे भारत देश छें ए मां खेती प्रधान देश छें जोके थोड़ा वर्षो धी फेरफार थैलो छें तेम छत अत्यारे पण मोटा भागना लोकोनो मुख्य जे आजिविकानो आधार छें ए खेती छें जो वर्षाद समयसर वर्षें तो जे खेडूत वर्ग छें खेती करनारों ए पोताना खेतरों मां योग्यारीते बीजनी वावनी करी शकें अने समयसर ए पाग पन लई शकें साथे ए पोताना जीवन विद निर्वाह चलावे अने देश माटे उप्योगी जे धान्य छें ए बचार मां वेची ने उपज मेवे बिचे देटी मां गहे छें के आ देश घबराट वगरनों घबराट लेके देश मां जो और आजकता और शांती आंतकवाद के क्यारेक क्यारेक मानव सर्जित अथवातों कुद्रती आपत्ती जो आवे तो देश मां जे प्रजा जे ए पोतानु जे कार्य छें के ए व्यवस्तित रिते करी शके नई अने प्रजा ने पड़ हाड मारी वेत्वी पड़े देश ने प्रगती ने पड़ नुक्षानी थाए तेथी ए घबराट वगर नो बने तो बधाज मनुष्य जो ए पोत पतानु कार्य व्यवस्तित रिते करी शके जेथी पताना मानस तरिकेनु पतानु जीवन धोरण पन उन्चो आवे अने साथे साथे देश नी पण प्रगती थाए एवु कवी आ स्लोक मां कहे छे विद्ध्यार्थी मित्रो आजे आपनो पांच मों जे पेला पद्यखणनों पांच मों स्लोक तो ए आयां पूर्ण थाए छे अस्तु